दोस्तों वीडियो तो मैं स्टार्ट करूंगा कंग्रेचुलेशन के साथ, राहुल गोस्वामी जी को कंग्रेचुलेट करते हैं, लेकिन साथ में मैं आपको बता दूं वीडियो में काफ़ी चीज़ें और भी हैं। एक Site Engineer को क्या आना चाहिए, क्वांटिटी सर्वेयर को क्या आना चाहिए और कंपनी एक सिविल इंजीनियर से क्या डिमांड करती है, वो सब चीज़ें इस वीडियो में आप सीखोगे। नॉलेजेबल वीडियो रहने वाली है, फ्रेशर स्टूडेंट या कोई सिविल इंजीनियर एंट्री लेवल, तो वो इस वीडियो को नहीं छोड़े, ठीक है। पहले हम कंग्रेचुलेट कर लेते हैं राहुल जी को। तो इन्होंने C M T A C A C M course लिया था, Offline कोर्स, मतलब साइट ट्रेनिंग जो रहती है। तो कोलकाता के ये स्टूडेंट था और इसको एक अच्छी लीडिंग कंपनी में, मतलब उसमें फसाड का जैसे मैं लेके आया था, एक कोर्स लाया था, वही उसमें एज ए Site Engineer इसको काम मिला है हैदराबाद में। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है और CMTI वही कोर्स लाता है जो डिमांड होती है। जैसे फसाड का मैंने बताया था आपको, तो कुछ डेढ़ सौ रुपये का वो कोर्स था, वन ट्वेंटी फाइव का वो कोर्स था, लेकिन उस कोर्स ने काफ़ी हेल्प की राहुल की। और CACM course उन्होंने लिया हुआ था, तो फसाड में उनकी as a civil engineer, site engineer job लग गई। फिर हम बात करूँ, इनको जो इंटरव्यू, मोस्टली जो इंटरव्यू क्वेश्चन पूछे गए थे या जो पूछे जाते हैं वो क्वांटिटी सर्वेइंग से होते हैं, Site Engineer क्योंकि इसी से रिलेटेड और रेट एनालिसिस के रिलेटेड। और आज यही मैं बात करूंगा एक सिविल इंजीनियर में इसमें क्या स्किल होनी चाहिए। जो CMTI institute है, हंड्रेड प्लस ओपनिंग रहती है उनके पास Site इंजीनियर्स के लिए और क्यूएस इंजीनियर्स के लिए। मतलब पहले इनकी Placement काफ़ी हो चुकी हैं, अभी भी इनके पास ओपनिंग पड़ी हुई है। कैसे पड़ी होती है? क्योंकि इनके जो टाई अप्स हैं या एम ओ यू हैं वो काफ़ी कंपनीज़ के साथ हैं। तो कोई भी सिविल इंजीनियर है, एंट्री लेवल सिविल इंजीनियर है या फ्रेशर है, तो उसके लिए एक्सपोजर ये क्रिएट हो सकता है, CMTI वो कर रहा है और उसी की हेल्प से उसको जॉब मिल सकती है। अगर हम बात करें construction management training institute CMTI, तो इसमें आ, इनके पास हर लैंग्वेज में आ, जो कोर्सेज हैं अवेलेबल हैं और Site Engineer के लिए मल्टीपल लैंग्वेज में है और ट्रेनर जो रहेंगे वो फोर्टी प्लस का एक्सपीरियंस उनका है। एक अच्छे प्राइस में आपको मिल रहा है, सर्टिफिकेट कोर्स मिलेगा। फिर हम कंग्रेचुलेट करते हैं चंदन जी को। तो सेकंड ईयर के वो स्टूडेंट थे नागपुर से, वो अपनी इंटर्नशिप कर रहे हैं कहाँ, CMTI बेंगलुरु आके। देखो ये बहुत अच्छी चीज़ है, सेकंड ईयर में है और नागपुर से वो बेंगलुरु गए हैं इंटर्नशिप करने, ये अच्छी चीज़ है। नंबर वन ट्रेनिंग Placement इंस्टीट्यूट है, एक्सेलेंटी ट्रेनर्स हैं, इंडस्ट्री रेडी इंजीनियर्स हैं। और वेदी जी को, वो भी second year civil engineer student है नागपुर से, वो भी अपनी इंटर्नशिप CMTI से कर रही है बेंगलुरु में। तो अगर मैं Site Engineer की बात कर रहा था, Site Engineer या क्वांटिटी सर्वे कोर्स सिर्फ 750 में वो मिलेगा आपको। कितने? 750 में। एक्चुअल प्राइस उसका है 3000, लेकिन जो पहले दस लर्नर रहेंगे अप्लाई करने के लिए उनको सिर्फ कितने में मिलेगा? 750 में मिलेगा। और साथ में उसके लिए एक मिनी कोर्स फ्री है, फ्री है।
जो भी रेट एनालिसिस कोर्स है वो मिनी कोर्स है, लेकिन वो आपके लिए फ्री है सभी बायर्स के लिए। जो भी पहले दस भी हो जाते हैं उसके बाद भी आपको वो फ्री मिलेगा। जैसे मैं बात कर रहा था एक साइट इंजीनियर के पास क्या स्किल होनी चाहिए, तो साइट इंजीनियर्स के पास होना चाहिए डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर के बारे में उसको पता होना चाहिए, ड्राइंग, रीडिंग, स्टडी और इंजीनियरिंग इनपुट्स उसको पता होना चाहिए, प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन प्लान कैसे बनाते हैं, सीक्वेंस क्या होता है कंस्ट्रक्शन का वो उसको पता होना चाहिए, डिटेल कंस्ट्रक्शन शेड्यूल के बारे में, working out resource, site logistic, structure work, foundation हो गया, कॉलम हो गया, वॉल हो गया, स्लैब हो गया, इसके बारे में, फिनिशिंग का वर्क पता होना चाहिए, एमईपी वर्क और पीईपी वर्क। Quantity surveyor को ड्राइंग रीडिंग तो आना ही चाहिए। फिर जो मेजरमेंट ली जाती है ऑटोकैड की हेल्प से वो कैसे ली जाती है वो बताया जाएगा। जो भी आईएस कोड है जिससे मेथड ऑफ मेजरमेंट उसको समझना आना चाहिए। बीबीएस कैसे बनाते हैं, जो स्टैंडर्ड कोफिशिएंट होते हैं डिफरेंट वर्क के वो बीओक्यू वगैरह, specification, rate analysis, cost estimation, ये सब चीज़ें आनी चाहिए। और कंपनी क्या डिमांड करती है एक सिविल इंजीनियर से, उसका गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए, आ, मतलब उसमें ताकत होनी चाहिए सीखने की, उसके टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए, सेल्फ इनिशिएटिव होना चाहिए और गुड कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, पोटेंशियल होना चाहिए और एम्बिशियस होना चाहिए अपने गोल की तरफ। तो कंपनी ये चीज़ें भी देखती है। तो इनका एक CACM course जो है, हर मैंने कहा फर्स्ट सितंबर से वो स्टार्ट होने वाला है, बारह हफ्ते का कोर्स रहेगा, चार घंटे डेली पढ़ाया जाएगा, Offline hybrid board training रहेगी, online live self paced recording training, हर टाइप का जैसे आप पॉसिबल हो पाता है वैसे आपको मिलेगा सीखने को। तो इसके लिए भी रजिस्टर करिए। तो इस पर आप कॉल कर सकते हो, सामने है, ये सामने eight eight four four two two four eight zero पर कॉल कर लीजिए, या डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका डाल चुका हूँ मैं। फिर हम बात करते हैं इनकी ऐप को ज़रूर डाउनलोड करो और रेफर और अर्न से आप पॉइंट्स भी कमा सकते हो, वो आपको हेल्प करेंगे फ्री में कोर्स पाने के लिए। तो कुछ भी पाने के लिए आपको थोड़ा नॉलेज चाहिए और वो नॉलेज आपको कौन दे रहा है, CMTI। तो जल्दी जाके अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि गेन योर एक्सपीरियंस CMTI वो हेल्प आपकी कर रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके अप्लाई कर लो।